नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big jankari। आज के इस वीडियो में मैं आपको bank की FD Or Post Office की FD के 10 ऐसे डिफरेंस के बारे में बताऊंगा जो कि आपका बहुत ही जानना ज़रूरी है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम अगर अपना जो भी हार्ड अर्न मनी को सेव करते हैं तो हमें ये रूल पता होना चाहिए कि कहाँ हमारा पैसा सेफ है, कहाँ कहाँ हम निवेश कर सकते हैं और इन दोनों में bank की FD Or Post Office की FD में क्या डिफरेंसेस है और कहाँ हम निवेश करके अच्छा रिटर्न पा सकते हैं और हमें ज़्यादा फैसिलिटी मिल सकती है। तो यहाँ मैं इस वीडियो में 10 ऐसे पॉइंट को कवर करूँगा जो इनके डिफरेंस के बारे में बताएगा और आप अपना उसी हिसाब से निवेश कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर पॉइंट की बात करें तो आप यहाँ पे इसमें जानना है कि हमें bank और Post Office की FD में कौन निवेश कर सकता है। तो bank की FD की अगर बात करें तो bank में आप कोई भी इंडिविजुअल पर्सन, इंडियन रेसिडेंट निवेश कर सकता है, साथ ही एनआरआई और जो एनआरओ है वो पर्सन निवेश कर सकता है bank की फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम में, और एचयूएफ ट्रस्ट और एक्सेट्रा कंपनी कोई भी इसमें निवेश कर सकते हैं। बट अगर Post Office की बात करें तो इसमें सिर्फ इंडियन रेसिडेंट ही निवेश कर सकते हैं। Post Office की FD में कोई भी एनआरआई एनआरओ पर्सन निवेश नहीं कर सकता है, ना ही एचयूएफ ट्रस्ट या कंपनी इसमें निवेश कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट की अगर बात करें तो यह सीनियर सिटीजन के लिए क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। तो जी हाँ, bank की अगर आप FD करते हैं तो सीनियर सिटीजन के लिए एक्स्ट्रा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। इसमें डिफर करता है हर पब्लिक के लिए, इसमें डिफरेंस है। जनरल पब्लिक और सीनियर सिटीजन का रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग रहता है और सब bank को bank डिफर करता है। जनरली अराउंड 0.25 से 0.5% तक का रेट ऑफ इंटरेस्ट का डिफरेंस होता है। अगर एक लाख रुपए की FD जनरल पब्लिक कोई करता है तो उसे सपोज 5% अगर मिलता है और वही एक लाख रुपए सीनियर सिटीजन करते हैं तो उन्हें 5.5% तक का रिटर्न मिलता है, हाफ परसेंट या जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट bank के द्वारा फिक्स किए जाते हैं। बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ ऐसा कोई भी नहीं है, सीनियर सिटीजन के लिए कोई एक्स्ट्रा इंटरेस्ट नहीं है। वहाँ बच्चों से लेके बुजुर्ग तक जो भी निवेश करेंगे उन्हें सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलेगा। तो ये यहाँ पे जानना जरूरी है, same interest rate general public और सीनियर सिटीजन के लिए मिलता है। अब थर्ड नंबर पॉइंट की अगर बात करें तो टेन्योर। तो दोस्तों यह भी एक बड़ा डिफरेंस है, टेन्योर यानी कि कितने समय के लिए हम निवेश कर सकते हैं। bank में अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो आपको वहाँ बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। वहाँ आप 7 दिनों से लेके 10 साल तक का आपका ऑप्शन दिया जाता है, आप निवेश कर सकते हैं। 7 दिन के लिए, 10 दिन के लिए, 1 महीना, 2 महीना, 6 महीना, 1 साल, 5 साल, 10 साल, जितना भी आप चाहें निवेश कर सकते हैं। बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ आपको सिर्फ 4 ऑप्शन ही अवेलेबल होते हैं, या आप चार इन चार ऑप्शन में से सिलेक्ट करके FD कर सकते हैं। यानी कि आप 1 साल की FD कर सकते हैं, 2 साल की, 3 साल की और 5 साल की। इसमें अगर आप चाहते हैं कि 6 महीने की FD करें तो आप नहीं कर सकते हैं Post Office में। आप चाहेंगे कि 4 साल की FD कर लूँ तो ऐसा नहीं है, आपको ये 4 ऑप्शन में से ही सिलेक्ट करना है कि कहाँ आपको निवेश करना है, कितने साल के लिए आपको निवेश करना है।
अब चौथे नंबर की अगर बात करें तो मिनिमम और मैक्सिमम के बारे में जान लेते हैं कि हमें उस कितना डिपॉजिट करना है मिनिमम मैक्सिमम bank और Post Office में और उसका क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट वेरी करता है। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आप bank में FD करते हैं तो हर bank के अपने अपने डिफरेंट मिनिमम और मैक्सिमम का अमाउंट रहता है। कोई में आप हज़ार रुपये का मिनिमम डिपॉजिट कर सकते हैं, कोई bank में आप दस हज़ार मिनिमम डिपॉजिट करना है। और यहाँ पे आपका इंटरेस्ट भी वेरी करता है। अगर आप एक करोड़, दो करोड़, पाँच करोड़ का निवेश करते हैं तो उस हिसाब से आपका इंटरेस्ट फिक्स किया जाता है। बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ ऐसा नहीं है, वहाँ आप मिनिमम इसका जो भी अमाउंट है और मैक्सिमम जितना भी है, दो करोड़, पाँच करोड़, दस करोड़, वहाँ इंटरेस्ट आपको सेम दिया जाएगा। वहाँ अमाउंट के हिसाब से कोई भी इंटरेस्ट फ्लक्चुएट नहीं रहेगा। तो ये भी एक बहुत खास बात है। Post Office में आपका कोई भी इंटरेस्ट वेरी नहीं करता है, सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट हर पर्सन के लिए, हर अमाउंट के लिए फिक्स रहता है। पाँच नंबर पॉइंट की अगर बात करें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट किसके द्वारा फिक्स किया जाता है, तो bank की अगर बात करें तो bank में जो इंटरेस्ट रेट है वो bank के द्वारा ही फिक्स किया जाता है, यानी कि S B I, H D F C, I C I C या कोई भी अन्य bank है वह अपने इंटरेस्ट रेट खुद निर्धारित करते हैं और उसे फिक्स करते हैं। और ये जो इंटरेस्ट रेट है कुछ समय के लिए फिक्स रहते हैं, वह जब चाहे इस इंटरेस्ट को चेंज कर सकते हैं। बट अगर Post Office की बात करें तो इसमें जो इंटरेस्ट रेट है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा निर्धारित किया जाती है, फिक्स किया जाती है। और ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये मिनिमम तीन महीने के लिए वैलिड रहेगी। तीन महीने से पहले ना वो चेंज कर नहीं सकते, ना बढ़ा सकते, ना कमा सकते हैं। एक क्वार्टर के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम रहेगा, उसके बाद वो नेक्स्ट क्वार्टर डिसाइड करेगी कि उसे चेंज करना है कि नहीं करना। फिर सिक्स नंबर पॉइंट की अगर बात करें तो इंटरेस्ट पे आउट, अगर आप Post Office या bank में निवेश करते हैं तो आपको इंटरेस्ट किस प्रकार से दिया जाता है। bank की अगर बात करें तो bank में आपको इंटरेस्ट आपके निवेश पे क्वार्टरली का ऑप्शन रहता है, हाफ ईयरली का, ईयरली का आपको ऑप्शन दिया जाता है, या फिर आप चाहें तो क्यूमुलेटिव करके लमसम अमाउंट मैच्योरिटी पे एक साथ ले सकते हैं। जी हाँ, बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ आपका ऐसा ऑप्शन नहीं रहता है, वहाँ आपको एक ही ऑप्शन दिया जाता है जो कि आपको इंटरेस्ट ईयरली बेसिस पे ही मिलेगा। यानी कि अगर एक एग्जांपल समझ लेते हैं, एक लाख की आपने FD की है bank में, तो आप चाहें तो उसका क्वार्टरली इंटरेस्ट हाफ ईयरली या ईयरली जो भी आप चाहें ले सकते हैं। बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ आपको हर साल रेट ऑफ इंटरेस्ट, आपका जो इंटरेस्ट है वो ईयरली आपके सेविंग्स अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सेवन नंबर पॉइंट की अगर बात करें प्री मैच्योरिटी पेनल्टी, तो यह भी इसमें डिफरेंस होता है bank और Post Office में। अगर आप bank में आपने FD की हुई है और आप प्री मैच्योर करना चाहते हैं, आपको पैसे की इमरजेंसी हो गई है, तो वहाँ कुछ पेनल्टी रहती है, वो bank टू bank डिफर करता है। कोई bank में हाफ परसेंट की रहती है, कोई bank में एक परसेंट की रहती है, या कुछ जो भी एग्जाम्पल के हिसाब से मैंने बताया। बट या फिर ऐसा भी कोई कोई bank में हुआ है कि सपोज आपने पाँच साल की FD की है और आप उसे चार साल में विड्रॉ करना चाहते हैं तो चार साल का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है उस हिसाब से आपको पे कर दिया जाता है। बट अगर Post Office की बात करें तो वहाँ आपको प्री मैच्योरिटी की फैसिलिटी, अगर आप एक साल से पहले क्लोज करते हैं तो आपको Post Office का जो सेविंग्स अकाउंट का जो इंटरेस्ट रेट है वो आपको दे दिया जाता है।
अभी फ़िलहाल चार परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है। और ऐसा भी है, अगर आपने तीन साल की FD की है और आप उसे दो साल में क्लोज करा रहे हैं तो दो साल का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उससे एक परसेंट लेस करके आपको कैलकुलेट किया जाता है। फिर भी आप Post Office में अगर FD करेंगे तो आप वहाँ से कांटेक्ट करके कंफर्म हो सकते हैं। आठ नंबर पॉइंट की अगर बात करें तो टीडीएस रूल का ये भी बहुत जानना ज़रूरी है। बैंक में अगर आपने FD की है तो उसमें टीडीएस जो है वो एप्लीकेबल होता है। अगर आपका साल में आप अपने निवेश के ऊपर साल में दस हज़ार से ऊपर का इंटरेस्ट अर्न करते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में तो आपका टीडीएस कटता है। जबकि अगर Post Office में आप निवेश किए हैं आपने तो वहाँ आपका कोई भी टीडीएस का रूल एप्लीकेबल नहीं होता है, जो कि बहुत ही बेटर है। क्योंकि अगर आपका टीडीएस कटता है तो आप उसे फिर उसे रिटर्न लेना पड़ता है आपको ट्वेंटी सिक्स एस के थ्रू, बट Post Office में आपका वो नहीं है, कहीं भी कोई भी अमाउंट का टीडीएस आपका डिटेक्ट नहीं होगा, पूरा आपका फिक्स रहेगा। दोस्तों यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ, बट आपका जो ये इंटरेस्ट अर्न करेंगे बैंक की FD पे हो या Post Office की FD पे, जो भी आप इंटरेस्ट इस पे अर्न करेंगे वो आपका टैक्सेबल है, यानी कि वो इंटरेस्ट आपके इनकम में ऐड होगा और उसके बाद आपका जो भी इनकम टैक्स का स्लैब होगा उस हिसाब से आपका टैक्सेबल टैक्स लगेगा। नौ नंबर पॉइंट की अगर बात करें तो लोन फैसिलिटी, इसके ऊपर भी जानना ज़रूरी है। तो बैंक में अगर आपने FD की है तो बैंक के आपके FD के अगेंस्ट में आप लोन ले सकते हैं। उसमें ये आपका फैसिलिटी अवेलेबल रहता है। बैंक में कितना लोन मिलेगा ये डिपेंड करता है, नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट तक आप अपने FD के ऊपर लोन ले सकते हैं। डिपेंड करता है आपके बैंक से कैसे रिलेशन है, वो आपकी FD के अगेंस्ट में आपको लोन दे देंगे। बट Post Office में अगर बात करें तो आपको अपनी FD के अगेंस्ट में आपका कोई भी लोन अवेलेबल नहीं होता है। आपको एनी how इसको प्री मैच्योर क्लोजर ही कराना होगा, पेनल्टी जो भी लगी है, बट आपका इसमें लोन की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। टेंथ नंबर की बात कर लेते हैं जो कि लास्ट है, सॉवरेन गारंटी, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपका देखना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि सारा पैसा हम जो भी निवेश करते हैं वो हम अपने भविष्य के लिए निवेश करते हैं, जो कि सिक्योर और सेफ रहना चाहिए। तो बैंक में आप जो निवेश करते हैं उसमें पाँच लाख रुपए तक की जो गारंटी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेती है, यानी कि अगर in case of bank of bank आपका बैंकरप्ट हो जाता है या फेल हो जाता है आपको अपने पैसे लौटाने के लिए, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको मैक्सिमम पाँच लाख रुपये तक का रिटर्न करेगी, जो कि प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट मिला के है। सपोज आपने छः लाख रुपए निवेश किए हैं बैंक में और किसी कारणवश बैंक फेल हो जाता है, दिवालिया घोषित हो जाता है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको पाँच लाख रुपए तक का ही मैक्सिमम देगी। और ये जो रूल है एक बैंक के लिए है। सपोज आपने तीन बैंक में निवेश किया हुआ है तो हर बैंक के पाँच पाँच लाख रुपए तक का मैक्सिमम अमाउंट आपको मिलेगा। बट अगर Post Office की बात करें तो इसमें आपका जो पैसा निवेश किया हुआ है वो हंड्रेड परसेंट सुरक्षित है। ये पूरी की पूरी गारंटी, सॉवरेन गारंटी रहती है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ली जाती है। इसमें आपका डिपॉजिट अमाउंट जो है वो भी, साथ ही इंटरेस्ट आपने जो अर्न किया होगा वो भी, और पूरा का पूरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अंडरटेक किया जाता है। वो किसी भी हालत में आपका पूरा पैसा आपको लौटेगी। दोस्तों बट ये नहीं है कि मैंने इस ऑप्शन के हिसाब से आपको बता रहा हूँ कि bank अच्छे नहीं है, bank बहुत अच्छे हैं। आज के डेट में अगर आप देखेंगे तो हर bank सुरक्षित है मोस्टली, पर आपको ये डिसीजन लेना है इस हिसाब से, क्योंकि हम अपने फ्यूचर भविष्य के लिए निवेश करते हैं, तो आपको ये जानना जरूरी है कि कौन सा bank बेटर है। और जैसा कि आप जानते हैं तीन प्रकार की कैटेगरी होती है, public sector bank, private sector bank और कोऑपरेटिव बैंक्स। तो आप अपना उसी हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं कि आपको कहाँ निवेश करना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इस वीडियो का लाइक रखते हैं टारगेट लाइक 1000 लाइक। आप अगर इस वीडियो में 1000 लाइक करेंगे तो मैं इस प्रकार की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को व्हाट्सएप में जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि वह भी bank की और Post Office की FD के जो डिफरेंस बिटवीन है वो जान सके और अपना डिसीजन ले सके। साथ ही अगर चैनल पर आप नए हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मैं ऐसे वीडियोज़ पोस्ट करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.